Hello friends, welcome to our channel CSE Study. Last video में हम कर रहे थे what do you mean by the memory interleaving. Memory interleaving क्या होती है और उसका मीनिंग क्या है, एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट हमने इंट्रोडक्शन रीड कर लिया था। आज हम करने जा रहे हैं हाउ इट इज़ डन, कि मेमोरी इंटरलीविंग का जो प्रोसेस है, जो टेक्निक है, वो कैसे प्रोसेस में आती है, कैसे डन की जाती है, ठीक। और इससे रिलेटेड जो भी एडवांटेजेस होंगे वो आज हम देखेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि how it is done. By spreading memory address even across memory modules, वो कह रहा है by spreading the memory address, जो मेमोरी के एड्रेसेस होते हैं ना, जैसे अब, अ, मेन मेमोरी है, मेन मेमोरी में क्या होता है, सेल्स होते हैं और उन पर्टिकुलर सेल्स के अपने अपने एड्रेसेस होते हैं, ठीक है। जैसे ये मेन मेमोरी है, ओके, ये मेन मेमोरी में ये स्मॉल स्मॉल सेल्स बने हुए हैं, इस सेल का अपना एड्रेस है, इसका अलग है, इसका अलग है, इन सब का जितने भी सेल्स हैं उन सब सेल्स का एड्रेस अपना अलग अलग है, इंडिविजुअल है, ठीक। जब हम उसके अक्रॉस में मेमोरी को मॉड्यूल्स में डिवाइड करते हैं, जैसे हमने डिवाइड कर दिया कि इतना एक मॉड्यूल बनेगा, मतलब इतनी मेमोरी को हम अलग-अलग मॉड्यूल्स में करेंगे, इतने हिस्से में अलग करेंगे, इतनी मेमोरी को हम अलग से मॉड्यूल में डिवाइड करेंगे, तो ये डिफरेंट डिफरेंट मॉड्यूल्स में हम उसको डिवाइड करते हैं, जितने भी हमारे पास मेमोरी होगी उसके कॉरस्पॉन्डिंग में। By interleaving the address space, जब हम इंटरलीव करते हैं मेमोरी के स्पेस को, मतलब मेमोरी के एड्रेसेस को, उसको डिवाइड करते हैं स्मॉल मॉड्यूल्स में, such that consecutive words in the address space are design the different memory modules. अब देखो, जैसे वो एक बोलना चाहता है कि जब हम मेमोरी में जाते हैं, मेमोरी के जो एड्रेसेस होते हैं, जब हम मेमोरी पे इंटरलीविंग अप्लाई कर रहे हैं, उस टाइम पर मेमोरी में जो फ्री स्पेसेस हैं, ठीक है, या फ्री नहीं है, फील्ड स्पेसेस भी हैं, उसकी मेमोरी का जो एड्रेस है वो कंटिन्यू है, सीक्वेंस में है, ठीक। अगर हम उस सीक्वेंस वाले जो भी हमारे पास मेमोरी के एड्रेस हैं उनको मॉड्यूल्स में डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, क्या होगा उससे मॉड्यूल्स जो है वो एक डिफरेंट मॉड्यूल बनकर आएगा, ठीक है। डिफरेंट मॉड्यूल कैसे बनेगा, देखो वो कह रहा है कि मेमोरी है, इस मेमोरी में जितने भी कंटिन्यूस मेमोरी के लोकेशंस होगी, अगर उन कंटिन्यूस मेमोरी लोकेशन को हम डिवाइड करेंगे मॉड्यूल्स में, उस टाइम पर जो मॉड्यूल्स का अपना एक एड्रेस बनेगा वो यूनिक बनेगा, ठीक है, वो उस मेमोरी से रिलेट नहीं करेगा, यूनिक बनेगा। इतना समझ में आया? डिफरेंट मेमोरी मॉड्यूल्स, अलग-अलग मेमोरी मॉड्यूल्स उसका हम बना सकते हैं। और memory is a memory array. Memory क्या है, एक मेमोरी का एरे है। मेमोरी एरे क्या होता है, जिसमें काइंड का डेटा, सिमिलर काइंड्स का डेटा स्टोर होता है, ठीक है। डेटा में तो डेटा ही होता है, सिमिलर काइंड का डेटा स्टोर होता है, together with the address and the data registers. और उसके साथ होता क्या है उस एड्रेस पे, उसका खुद का एड्रेस होता है कि इस पर्टिकुलर मेमोरी लोकेशन पे स्टोर है या इस मॉड्यूल में स्टोर है, एंड डेटा रजिस्टर्स, ठीक है। डेटा रजिस्टर क्या करते हैं, डेटा रजिस्टर डेटा को कंटेन करते हैं और मेमोरी एड्रेस उसके मेमोरी के एड्रेस को कंटेन करते हैं। Let us discuss it by the example of memory figure. यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल देखेंगे, सिंपल सा एग्जाम्पल है, उससे आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि हम कैसे करते हैं मेमोरी इंटरलीविंग को।
ये देखिए, ये है हमारे पास डायग्राम। डायग्राम में देखो, सबसे पहले ये काउंटिंग जो स्टार्ट हो रही है ना, ज़ीरो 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 ज़ीरो, ये एड्रेस है, ये मेमोरी के एड्रेस हैं। फिर सो ऑन कहाँ तक जा रहे हैं, वन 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 तक। ये मेमोरी के एड्रेस कहीं तक भी जा सकते हैं, तो हमने स्मॉल से एग्जाम्पल लिया है, ठीक है। और इस बिट का मतलब क्या होता है, फिफ्टीन, और फोर टाइम्स जीरो का मीन्स क्या होता है, ज़ीरो। इसको हमने काउंटिंग है ये, और इसको रिप्रेजेंट कर रहा है हमने फोर बिट में, ठीक। फोर बिट का यूज़ किया है ना, इसके लिए हमने जीरो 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 वन को रिप्रेजेंट करने के लिए फोर बिट यूज़ किया है, ट्रिपल जीरो वन, फिर one double zero and one zero किसके लिए होता है, टू के लिए, ठीक है। तो आप सिंपल समझ में आया आपको, जितने भी ये हैं ये सब एड्रेसेस हैं, ठीक। ये तो हो गया एड्रेस रजिस्टर्स, जहाँ पर एड्रेस स्टोर है। मेमोरी के एड्रेस का जो एरे होता है, ये एरे है, मेमोरी एरे। नेक्स्ट जो ये वाला एरे है, ये मेमोरी है, इसके अंदर आप क्या स्टोर करते हो, ये है, इसको आप मेमोरी भी बोल सकते हो, मेमोरी में डेटा रजिस्टर भी बोल सकते हो, ठीक। क्योंकि जो भी हमारा डेटा होता है, मेन पर्टिकुलर डेटा होता है, वो किसमें स्टोर होता है, डेटा रजिस्टर्स में। तो इसको आप डेटा रजिस्टर बोल सकते हो इन अ मेमोरी, ओके। ये सब डेटा है, ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty and so on, जितने भी हैं ये सब डेटाज हैं। और जो ये वाले हैं ये मेमोरी एरे हैं, one zero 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 one, one zero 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 zero, one triple zero like this, ठीक है। ये सब हमारे पास एरेज हैं। अब इनको अगर आप काउंट करोगे तो टोटल सिक्सटीन बनते हैं, है ना, जीरो टू फिफ्टीन हैं ये। अगर इसे आप काउंट करोगे तो ये टोटल सिक्सटीन बनते हैं। अब सिक्सटीन है, ओके। सिक्सटीन को आपने इस तरह से डिवाइड करना है जो वो इंटरलीविंग के कॉन्सेप्ट को सपोर्ट करे। इंटरलीविंग में हम करते क्या हैं, एक बड़ी मेमोरी है, उस बड़े मेमोरी के साइज को स्मॉल स्मॉल मॉड्यूल्स में डिवाइड करते हैं, ये काम करते हैं ना हम, ठीक वही काम करना है। तो हम क्या करेंगे इसमें, इसको हम फोर मॉड्यूल्स में डिवाइड करेंगे, ठीक। कौन कौन से मॉड्यूल होंगे वो, फर्स्ट फोर, नेक्स्ट फोर, फिर next four and then next four, ठीक है। अब आप सोच रहे होगे कि अगर नेक्स्ट होता नेक्स्ट होता तो एक और मॉड्यूल बन जाता और बाकी जो डेटा रजिस्टर्स हैं वो फ्री रहते, ठीक। अभी हमारे पास सिक्सटीन है, सिक्सटीन को हमने फोर फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया मेमोरी इंटरलीविंग के लिए। अब इसको मेमोरी इंटरलीव्ड करेंगे कैसे, देखो ये मॉड्यूल्स है one two three and four, ठीक है। है क्या ये memory module, memory module M M is memory module. अब यहाँ पर जो मेमोरी मॉड्यूल है वो कौन सा है, डबल जीरो। ये कौन सा मेमोरी मॉड्यूल है, वन जीरो वन, ये है वन जीरो, एंड ये वाला कौन सा मॉड्यूल है, वन वन। अगर आप इसको बाइनरी से डेसिमल में चेंज करो तो कौन सा मॉड्यूल बनता है, ये मेमोरी मॉड्यूल जीरो बन रहा है, ये मेमोरी मॉड्यूल जीरो वन बन रहा है। जीरो वन क्या होता है, वन, पता है ना आपको जीरो वन क्या होता है, वन, और वन जीरो क्या होता है, मेमोरी मॉड्यूल टू।
मेमोरी मॉड्यूल थ्री डबल वन अगर उसको टू बिट में हम रिप्रेजेंट करते हैं डबल वन को तो क्या बनता है? थ्री बनता है, ठीक है? तो हमने यहाँ पर फोर मॉड्यूल्स लिए हैं और उसको डिवाइड कर दिया फोर मॉड्यूल्स में। ये ज़ीरो है वन है टू एंड थ्री है, हो गया। अब यहाँ पर हमने काउंटिंग ज़ीरो से क्यों स्टार्ट करी? क्योंकि हमारे पास जो मेमोरी में एड्रेसेस थे वो ज़ीरो से स्टार्ट थे। तो कॉम्बिनेशन हमें ऐसा बनाना था कि जो भी इनका एक्चुअल एड्रेस है ना वो उससे मैच करें, जो मेमोरी के मेमोरी का जो एरे एड्रेस था, ठीक है, एड्रेस का जो एरे था उससे मैच करना चाहिए। अब आप देखो कॉम्बिनेशन बनेगा क्या, ध्यान से देखना। ये मेमोरी मॉड्यूल क्या है? ज़ीरो ज़ीरो, राइट? और जो ये पर्टिकुलर सेल है इसका क्या एड्रेस है? ज़ीरो ज़ीरो है ना। इस वाले सेल का क्या एड्रेस है? क्या एड्रेस इसका? ज़ीरो वन वन। इस वाले का वन ज़ीरो, इसका वन वन, ठीक। नेक्स्ट वाले पे चलो, इस मेमोरी मॉड्यूल का जो मेमोरी मॉड्यूल का एड्रेस क्या है? ज़ीरो वन, और जो इसका अंदर सेल्स हैं कंटेन कर रहा है जिन सेल्स को, उसके एड्रेस क्या है? Zero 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 one one zero and one one. आपने एक चीज देखी, मेमोरी मॉड्यूल जो है वो इंक्रीज हो रहा है, ज़ीरो है, ज़ीरो वन है, वन ज़ीरो है, वन वन भी है, लेकिन उसके अंदर जो सेल्स हैं, उसके अंदर जिन सेल्स को वो कंटेन कर रहा है उनकी काउंटिंग क्या है? Zero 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 one one zero one one, सबके लिए सिमिलर है। ध्यान दिया आपने, देखो ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे भी zero zero similar, zero one zero one zero one zero one, one zero one zero one zero one zero and one one, है ना सबके पास सिमिलर काउंटिंग क्यों है? क्या लॉजिक है इसके पीछे? देखो ये मॉड्यूल है ज़ीरो ज़ीरो और ज़ीरो ज़ीरो पे ज़ीरो ज़ीरो वाले सेल पर कौन सा एड्रेस है? यहाँ पर कितनी जीरोस हो गई? Four zero. Zero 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 पे क्या डेटा स्टोर्ड है? टेन। मिल गया भी डेटा तो, है ना। ये ज़ीरो ज़ीरो मेमोरी मॉड्यूल है और सेल का एड्रेस है zero one. Memory zero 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 one क्या है? ट्वेंटी स्टोर है डेटा। ओके, यहाँ पे भी कॉरेस्पॉन्डिंग में ट्वेंटी स्टोर है। समझ में आया कैसे इंटरलीव्ड हो रही है मेमोरी? अब ये देखो, हम लेते हैं इसका मेमोरी मॉड्यूल टू का डेटा लेते हैं। टू को हम मेमोरी में लिखते हैं वन ज़ीरो, ठीक। वन ज़ीरो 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 कौन सा मॉड्यूल बनेगा? One zero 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 means यहाँ पर क्या बना ये one zero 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 one triple zero one और ट्रिपल ज़ीरो पे क्या डेटा है? नाइन्टी। देखो यहाँ पे भी डेटा नाइन्टी। अब समझ में आया कि कैसे इंटरलीव्ड हो रहा है प्रोसेस? उसी मेमोरी मॉड्यूल को जो एक्चुअल में हमारे पास ओरिजिनल थी उसको हमने डिवाइड कर दिया और इस वे में डिवाइड करा कि उसको लॉजिक रहे, साथ में रिलेशन रहे, ठीक। ये था हमारा मेमोरी इंटरलीविंग का कॉन्सेप्ट। अब देखते हैं इसके कुछ advantages. System performance is enhanced because read and write actively perform simultaneously across the multiple modules. अब वो क्या कह रहे हैं, यहाँ पे जो ऑपरेशंस हम परफॉर्म करते थे मेन मेमोरी पे वो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाता था परफॉर्म करना। पहले कैशे मेमोरी जाएगी, मेमोरी के पास सीपीयू को देगी लाकर डेटा, सीपीयू उस पर प्रोसेस करेगा, तब जाके आगे फर्दर आउटपुट मिलेगा, ठीक है।
लेकिन अब मेमोरी इंटरलीविंग ने क्या करते हैं, इस प्रोसेस को और आसान कर दिया। कैशे मेमोरी अपने पास रख लेती है और मेमोरी मॉड्यूल्स उसको और स्मॉल पार्ट्स में डिवाइड कर देती है, ताकि उसको इतनी सारी मेमोरी में से ना ढूंढना पड़े। जो मॉड्यूल्स हैं उसके अंदर से उसको सिर्फ सर्च करना पड़ेगा कि इस मॉड्यूल में ये डेटा है, इस मॉड्यूल को मेरे को सेव करना है अपनी मेमोरी स्टोरेज में। ठीक, अब उसको इतनी सारी बड़ी मेमोरी में से पहले सर्चिंग नहीं करनी पड़ेगी और सर्चिंग के बाद स्टोरिंग नहीं करनी पड़ेगी, एक स्मॉल मॉड्यूल से काम चल जाएगा। Memory address register receive the information information from a receivers. वो क्या कह रहा है कि एम ए आर जो रजिस्टर होता है, मेमोरी एड्रेस रजिस्टर, वो इन मॉड्यूल्स के मेमोरी के एड्रेस को स्टोर करता है, ताकि अगर बाय चांस ये हो कि कोई मॉड्यूल मिस हो रहा है तो उसको भी हम फाइंड कर सकें। अब ये देखो, हमने पढ़ा था ना कि मेमोरी में सिर्फ दो ही चीज़ें होती हैं, क्या? एक तो एड्रेस रजिस्टर होता है, ठीक है, जहाँ पर एड्रेस स्टोर होता है, और दूसरा डेटा रजिस्टर होता है। अब ये देखो, ये एक एड्रेस बस है, ठीक है, ये सिंगल एड्रेस बस है, और यहाँ पर एक सिंगल डेटा बस है। एड्रेस बस से जो भी डेटा है वो किसके ऊपर लोड हो रहा है, कौन से रजिस्टर्स है ये? M A R means memory address registers. जितना भी डेटा है एड्रेस बस में वो मेमोरी एड्रेस रजिस्टर पर लोड हो रहा है। वो डेटा किसको मिल रहा है? जितने भी मॉड्यूल्स में वो डिवाइडेड है हमारी मेमोरी, उनको मिल रहा है। वहां से वो अपने डेटा को ट्रांसफर कर रहे हैं मॉड्यूल्स में, कौन से? मेमोरी डेटा रजिस्टर्स में, मेमोरी डेटा रजिस्टर्स में, जिसमें डेटा स्टोर होगा एक्चुअल, और यहाँ पर वो डेटा बस पर उसको लोड कर देगा, ताकि जितने भी डेटा ट्रांसमिट हो रहे हैं वो डेटा बस के थ्रू हो सके। ये था इस डायग्राम का मतलब। तो स्टूडेंट्स आज के लिए बस इतना ही। अगर इस वीडियो को समझने में आपको कोई भी डाउट आता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। Thanks for watching my video.
अगर आप सीएससी में ऑल सब्जेक्ट्स में थ्योरेटिकली एंड प्रैक्टिकली परफेक्ट होना चाहते हैं तो हमारे चैनल CSE Study को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि सबसे पहले अपडेट आपको मिले। वीडियोस को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें।